दोस्तों irfc ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया है और रिजल्ट के बाद स्टॉक के अंदर ज़बरदस्त तेजी का वातावरण बना हुआ है। बहुत ही भारी वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है और पिछले कुछ एक दो रिजल्ट के बाद इस बार रिजल्ट में बहुत ज़बरदस्त उम्मीद जगी है और इस रिजल्ट के बाद कह सकते हैं कि आने वाले समय में इसमें एक तेज़ी की संभावना बनती हुई दिखाई दे रही है। आज बाजार में थोड़ी सी नरमी है, उसके बावजूद भी स्टॉक अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। तो रिजल्ट के अंदर की पूरी असलियत क्या है, अच्छे से रिजल्ट को समझेंगे कहाँ पे कमी रह गई है और कहाँ पे बेहतर प्रदर्शन किया और कहाँ पे और प्रदर्शन अच्छा करने की उम्मीद दिख रही है आगे आने वाले क्वार्टर वन में। और कंपनी की तरफ से दूसरे जो अनाउंसमेंट हुए उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी लगभग साढ़े ग्यारह का टाइम है। बीएसई सेंसेक्स इस समय 73,927 के आसपास है, जहाँ पे 78 पॉइंट की गिरावट है, यानी point one one percent down है बीएसई सेंसेक्स। तो बाजार में दबाव दिख रहा है। वैसे बाजार की शुरुआत जो थी वो लगभग 100 पॉइंट के ऊपर की गिरावट के साथ हुई। इस समय थोड़ा सा बाजार रिकवर जरूर हुआ है, लेकिन अभी भी बाजार दबाव में ही है और इसी वजह से irfc में जो बड़ी तेजी बननी थी उतनी बन नहीं पा रही, लेकिन ज़बरदस्त तेजी तो बनी हुई है। ये तो बात क्लियरली समझ रहे हो, बाजार के मुकाबले बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। तो स्टॉक की शुरुआत हुई 176 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई। क्लोजिंग थी देख सकते हो कि सैटरडे की 173 के आसपास। इंट्राडे में 181 का ज़बरदस्त हाई बना है और जो लो है वो 176 है, यानी जहां से बाजार ने शुरुआत की थी स्टॉक ने, अब उसमें एक तेज़ी एक तरफा ही बनी है। शुरुआत से नीचे स्टॉक अभी नहीं गया। इस समय 178 के आसपास ट्रेड कर रहा है, 2.91% की तेज़ी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी दिख रही है, ऐसा नहीं है कि एक तरफा तेजी है। तो वो जो डील है वो डील को भी समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वाकई में इस समय क्या करना चाहिए। लेकिन वॉल्यूम में बहुत भारी उछाल देखने को मिला है, पूरे महीने का रिकॉर्ड तोड़ दिया आज सुबह सुबह ही। तो पिछले एक महीने पहले इसका 5 करोड़ का वॉल्यूम था, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। 1 वीक पहले 7 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। फ्राइडे के दिन 3 करोड़ का वॉल्यूम होता, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। लेकिन आज सुबह सुबह साढ़े दस बजे के आसपास ही 9 करोड़ का भारी भरकम वॉल्यूम हो चुका है और पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर 4 पे आ गया irfc. तो इसका मतलब तो ये है कि इस रिजल्ट के बाद शानदार तरीके से खरीदारी दिख रही है। तो अब हम उन रिजल्ट की संभावनाओं को तलाश लेते हैं, किस तरह से रिजल्ट रहा है और ईयर ऑन बेसिस पे और क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे क्या कमी रह गई। तो सबसे पहले कंपनी के सेल्स की बात कर ले तो इस बार 6,474 करोड़ का टोटल सेल्स रहा है। पिछले क्वार्टर में ये 6,737 करोड़ के आसपास था, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी का सेल्स गिरा है। अब ईयर ऑन बेसिस पे देख ले तो पिछली बार सेम क्वार्टर में 6,194 करोड़ के आसपास था, तो ईयर ऑन बेसिस पे अच्छा खासा सेल्स बढ़ा है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भले थोड़ा कमी हो। और अगर हम इसको मार्च 2022 से कंपेयर करें तो 5,932 करोड़ के आसपास था, यानी ईयर ऑन बेसिस पे लगातार कंपनी का सेल्स बढ़ रहा है, कोई चिंता की बात नहीं है। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख ले तो इस बार 6,439 करोड़ के आसपास रहा है। पिछले क्वार्टर में 6,701 करोड़ के आसपास था, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम हुआ है। लेकिन पिछले साल सेम क्वार्टर में देखें तो ये 6,147 करोड़ के आसपास था, तो ईयर ऑन बेसिस पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट अच्छा खासा बढ़ा है। और अगर हम मार्च 2022 की बात करें ये 5,849 करोड़ के आसपास था, तो ईयर ऑन बेसिस पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट लगातार हर साल बढ़ रहा है, ये सबसे अच्छी बात है। अब अदर इनकम की बात करें, इस बार 4 करोड़ की अदर इनकम हुई है, पिछले क्वार्टर में ये 3 करोड़ की थी और पिछले साल सेम क्वार्टर में 36 करोड़ की अदर इनकम थी, तो ईयर ऑन बेसिस पे अदर इनकम में कमी आई है, लेकिन पिछली बार काफ़ी बड़ी अदर इनकम थी। अब यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स देख लेते हैं, इस बार 1717 करोड़ के आसपास रहा टोटल। पिछले क्वार्टर में ये 1599 करोड़ के आसपास था और पिछले साल सेम क्वार्टर में 1285 करोड़ के आसपास था प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो बिल्कुल यहाँ पे प्रॉफिट बढ़ा है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख ले या ईयर ऑन बेसिस पे देख ले। तो पिछले साल सेम क्वार्टर के बाद में अगर हम पिछले मार्च 2022 की भी बात कर ले तो 1493 करोड़ के आसपास था प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो प्रॉफिट बिल्कुल बढ़ा है और साल दर साल प्रॉफिट बढ़ ही रहा है और यही आंकड़ा सबसे बड़ा मैटर करता है कंपनी का प्रॉफिट। किसी भी कंपनी के बिजनेस के लिए प्रॉफिट जरूरी है और ये कंपनी लगातार प्रॉफिट में बनी हुई है, तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि बहुत ही शानदार रिजल्ट है। अब नेट प्रॉफिट की बात करें, इस बार 1717 करोड़ का नेट प्रॉफिट रहा है। पिछले क्वार्टर में ये 1599 करोड़ के आसपास था और पिछले साल सेम क्वार्टर में 1285 करोड़ के आसपास था। तो बिल्कुल नेट प्रॉफिट में भी यही बात देखने को मिल रही है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख ले या ईयर ऑन बेसिस पे देख ले तो आपको नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अब बात कर ले ईपीएस की, तो इस बार 1.31 रुपीज़ रहा ईपीएस, जो पिछले क्वार्टर में 1.22 रुपीज़ था और पिछले साल सेम क्वार्टर में 0.98 रुपीज़ के आसपास था। तो ईपीएस ज़बरदस्त बढ़ा है, ये सबसे बड़ी बात है। और यहाँ पे एक गौर करने वाली बात है कि मार्च 2022 में ईपीएस 1.14 रुपीज़ के आसपास था, जो 2023 में गिर गया था, लेकिन इस बार फिर से ईपीएस बढ़ चुका है। इससे एक बड़ी राहत मिल चुकी है, यानी रिजल्ट काफ़ी बेहतर रहा इस बार, ये देखने के हमें समझ में आ रहा है। अब हम सालाना आधार पर पूरे साल का भी अगर देखें तो सेल्स लगातार बढ़ी रहा है। मार्च 2022 में जहाँ पे 20,299 करोड़ के आसपास था, वो लगातार बढ़ते हुए इस मार्च 2024 में 26,645 करोड़ तक पहुँच गया है। कंपनी के खर्च में यहाँ पे वृद्धि जरूर हुई है, देख सकते हो कि मार्च 2022 में 123 करोड़ के आसपास था, जो इस बार 133 करोड़ तक पहुंच गया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बढ़ा है। मार्च 2022 में 20,177 करोड़ के आसपास था, जो मार्च 2024 में बढ़ के 26,512 करोड़ तक पहुंच गया। यानी सालाना आधार पर देखें तो लगातार ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बढ़ रहा है।
बात कर ले नेट प्रॉफिट की, तो इस बार देख सकते हो कि six thousand four hundred twelve crore के आसपास जो प्रॉफिट हुआ है वो मार्च 2023 में six thousand three hundred thirty seven crore के आसपास था और मार्च 2022 में 6090 करोड़ के आसपास था। तो बिल्कुल क्लियरली आप समझ सकते हो कि हर साल नेट प्रॉफिट बढ़ ही रहा है, कहीं कोई कमी नहीं है, यानी इसका बिजनेस बहुत ही अच्छा है। और ये बात मैंने कल भी बोली थी, कुछ लोग कह रहे थे कि रिजल्ट अच्छा नहीं है, शेयर की प्राइस गिरेगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ईपीएस भी बढ़ रहा है, फोर पॉइंट सिक्स सिक्स रुपीज़ था मार्च 2022 में, जो मार्च 2023 में फोर पॉइंट एट फाइव रुपीज़ हुआ, इस बार फोर पॉइंट नाइन वन रुपीज़ हो गया है। ओवरऑल देखें तो काफ़ी बेहतर है। डिविडेंड पे आउट 31% के आसपास है, जो बहुत ही अच्छी बात है। अब कंपनी ने एक बड़ा फैसला और किया है, जैसे कि आने वाले समय बहुत सारे प्रोजेक्ट कम सरकार शुरू करने जा रही है, बहुत सारे पैसों की जरूरत पड़ेगी, तो ऐसे में irfc जो रेलवे के इंफ्रा प्रोजेक्ट के लिए फंड प्रोवाइड करती है, तो इन्होंने भी पचास हज़ार करोड़ के फंड रेजिंग का प्लान तैयार कर लिया है, क्योंकि बहुत सारा फंड देना होगा रेलवे की कंपनियों को। ऐसे में 2024-25 के लिए इन्होंने अपना प्लान तैयार कर दिया, पचास हज़ार करोड़ की फंड रेजिंग होगी, डोमेस्टिक मार्केट से हो या फिर इंटरनेशनल मार्केट से, अलग-अलग तरीके से, जिसमें टैक्स फ्री बॉन्ड्स के माध्यम से लाया जा सकता है फंड, या फिर टैक्सेबल बॉन्ड्स के माध्यम से, प्राइवेट प्लेसमेंट के माध्यम से, या पब्लिक इशू बेसिस पर फंड रेजिंग होगी, ये बात क्लियर है। और आप देखो कि दूसरे भी और रास्ते तलाशे जा सकते हैं, जिसमें गवर्नमेंट गारंटी बॉन्ड्स भी लाए जा सकते हैं। तो ये इससे बात समझ में आ रही है कि बिजनेस आगे बढ़ता हुआ दिखाई देगा। साथ में कंपनी ने डिविडेंड भी डिक्लेयर कर दिया है, पर शेयर 70 पैसे का डिविडेंड मिलने वाला है, यानी 70% डिविडेंड कंपनी देने जा रही है। अब आप देख सकते हो कि ये इंटरिम डिविडेंड है और जो फाइनल डिविडेंड मिला के टोटल फाइनेंशियल 2023-24 के लिए 80 पैसे पहले डिविडेंड दिया है, तो दोनों मिला के 1.5 रुपये का डिविडेंड कंपनी ने आपको दे रही है, जिसकी फेस वैल्यू 10 रुपीज़ है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है, काफ़ी अच्छा डिविडेंड मिल रहा है। अभी एजीएम होगी, उस एजीएम के दौरान शेयर होल्डर की मंजूरी ले ली जाएगी और जैसे ही उनकी मंजूरी मिलेगी उसके 30 दिन के बाद में आपके खाते में ये जो भी डिविडेंड की अमाउंट है वो आ जाएगी। तो बिल्कुल बहुत ही अच्छा मौका है। अब यहाँ पे चलते कुछ बड़ी डील की तरफ, वो क्या इशारा करें तो सुबह देख सकते हो कि बाजार खुलते ही नौ बजकर पंद्रह मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी सेवन की प्राइस से eleven lakh seventy four thousand share की शानदार खरीदारी हुई। फिर उसी समय नौ बजकर पंद्रह मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स की प्राइस से टेन लाख शेयरों की एक बिकवाली हुई। तो उसके बाद नौ बजकर बत्तीस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन की प्राइस से सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। उसके बाद नौ बजकर पैंतीस मिनट पर वन हंड्रेड एटी की प्राइस से ten lakh forty two thousand शेयरों की बम्पर खरीदारी हुई। तो फिर नौ बजकर पैंतीस मिनट पर वन हंड्रेड एटी की प्राइस से nine lakh eighty one thousand शेयरों की प्रॉफिट बुकिंग हुई। फिर नौ बजकर अड़तीस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी एट की प्राइस से फाइव लाख इलेवन थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली और हुई। तो नौ बजकर अड़तालीस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन की प्राइस से seven lakh thirty four thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी हुई। तो दस बजकर इकतालीस मिनट पर वन हंड्रेड सेवेंटी एट की प्राइस से four lakh sixty eight thousand शेयरों की बिकवाली हुई। यानी माहौल दोनों तरफ का बना हुआ, कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी हो रही है, कुछ फंड हाउस ने निचले लेवल से खरीदारी की होगी, बहुत ज़बरदस्त खरीदारी का माहौल बना हुआ है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है, खरीदारी आपको भी करनी चाहिए। और मुझे लग रहा है कि आने वाले समय जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, इलेक्शन का, उसके बाद में यहाँ पे एक, एक तरफा तेजी बन सकती है, तो दाव लगाना चाहिए लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.